Alright guys, good evening. सबसे पहले तो मैं एमसीक्यू पेपर्स के बारे में बात करने आया हूँ। uh, मेरा तो वैसे सिर्फ स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट का ही पेपर है जो एमसीक्यू होने वाला है सीएस में, बट ओवरऑल अभी जो एमसीक्यू पेपर्स बचे हुए हैं, बहुत सारे बच्चों के माइंड में बहुत कैलकुलेशंस बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं होती है, उनको बहुत स्पेसिफिकली पता नहीं होता है कि एग्जैक्टली एमसीक्यू का वर्कआउट कैसे होता है। तो ये स्पेशली सिर्फ एमसीक्यू सब्जेक्ट्स के लिए ही है और कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि एक दो मिनट की वीडियो से थोड़ी हेल्प होगी, हंड्रेड परसेंट आपके दिमाग में थोड़ी क्लैरिटी आ जाएगी। तो अपन सबको मालूम है कि नेगेटिव मार्किंग्स भी होता है CS Executive में, तो उसकी सिर्फ एक छोटी सी कैलकुलेशन मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि अगर आप बहुत ध्यान देते हो तो एक इनकरेक्ट आंसर के लिए zero point two five negative mark होता है। इसका ये मतलब है कि अगर आप दस नंबर भी, दस क्वेश्चंस भी अगर आपके गलत हो जाते हैं तो आपका सिर्फ ढाई नंबर नेगेटिव होता है, है ना। बीस गलत हो जाते हैं तो पांच नंबर नेगेटिव हो जाएगा एंड सो ऑन। चालीस भी अगर आप गलत करके आते हो, अगर आपने फोर्टी, मान लो आप हंड्रेड का हंड्रेड क्वेश्चंस अटेम्प्ट करते हो और उसमें चालीस भी आपके गलत हो जाते हैं तो आपका मैक्सिमम नेगेटिव मार्क जो होगा वो दस होगा। चालीस गलत करोगे तब जाके दस नंबर नेगेटिव मार्किंग है, है ना। तो इसका थोड़ा सा वर्कआउट मैं समझाना चाह रहा हूँ और मैं चाह रहा हूँ कि आप थोड़ा सा इस पर फोकस करें। ये फंडामेंटली इसलिए है ताकि हम लोगों का कॉन्फिडेंस बना रहे। हमको जब पता होगा एग्जैक्टली क्या होने वाला है गलत या सही पर, तो शायद हम लोग थोड़ा मोर प्रिसाइज वे में अपने पेपर के वक्त प्लान कर पाएंगे। तो सबसे पहले मेरा सजेशन ये है कि एमसीक्यू पेपर्स में थोड़ी सी असेसमेंट करते रहना है हमको कि हमारे कितने सही हो गए हैं या कितने गलत हो रहे हैं। उस हिसाब से हम लोग थोड़ा सा स्ट्रेटजी बना के काम कर सकते हैं। अगर मान लो अपन हंड्रेड, ये मेरा एक अजम्पशन है कि अगर हम सौ के सौ क्वेश्चंस अटेम्प्ट करें और हमारे नब्बे सही हो जाए और सिर्फ दस गलत हो, तो हमारे जो मार्क्स बनते हैं वो एटी सेवन पॉइंट फाइव बनते हैं। मतलब नेगेटिव मार्क जो हैं वो सिर्फ ढाई हैं, है ना। अगर हम सौ अटेम्प्ट करते हैं, अस्सी सही हो जाते हैं, बीस गलत हो जाते हैं, तो हमारे नंबर हो जाते हैं पचहत्तर, क्योंकि अस्सी पॉजिटिव मार्क है और माइनस फाइव नेगेटिव मार्क्स पांच है, तो हमारे स्कोर हो जाता है सेवेंटी फाइव, है ना। अब ये थोड़ी सी एक्स्ट्रॉर्डनरी स्कोर्स की बात हो गई, अब थोड़ा रियलिस्टिक हो जाते हैं। यहाँ पर इस विंडो में मेजोरिटी बच्चे बैठेंगे। मान लीजिए अपने सत्तर क्वेश्चंस सही होते हैं और तीस भी अगर हमारे गलत होते हैं, तो ऐसे केस में भी हमारा जो स्कोर है सत्तर positive mark minus seven point five negative वाले, तो भी हमारा सिक्सटी टू पॉइंट फाइव आ जाता है। एग्जेम्पशन तब भी हमारा आ जाता है। मुझे लगता है कि ये बहुत सेफ विंडो है ये वाला जो स्कोर है। और चलो थोड़ा सा और भी नीचे अगर हम आते हैं, अगर मान लो हमारे साठ सही हो गए और चालीस भी गलत हो गए, तो पचास तो अपने तब भी कंफर्म है, है ना। तो पहली बात तो ये कि नेगेटिव मार्किंग से बहुत ज्यादा भी खौफ खाने की जरूरत नहीं है। जहां पे भी आपको दो ऑप्शंस में से कंफ्यूजन है कि दोनों में से एक कंफर्म आंसर है, तो तो हंड्रेड परसेंट ऐसे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। कौन से कौन से क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है सुनो, जहां पर आप श्योर हो वो तो आपको अटेम्प्ट करना ही है।
जहां आपको लग रहा है कि कोई दो ऑप्शंस में से ही एक है, श्योर हो आप हंड्रेड परसेंट आपको ऐसे क्वेश्चंस भी अटेम्प्ट करने हैं। फर्दर अगर आपको तीन क्वेश्चंस में, मतलब तीन ऑल्टरनेटिव्स में से कोई एक सही लग रहा है, मेरा सजेशन, पर्सनल सजेशन ये है कि आप हंड्रेड परसेंट ऐसे भी क्वेश्चन अटेम्प्ट करो, वहां आप चांस ले सकते हो। There is a, वहां पे अगर आप चांस लोगे it is going to be worth it, it is going to be worth it. अगर आपको बिल्कुल ही लग रहा है यार कि चारों में से कोई भी हो सकता है, बिल्कुल ही सुना ही नहीं है, कभी कुछ भी मालूम नहीं है, तो आपकी फर्स्ट असेसमेंट होनी चाहिए भाई अपने साठ सही हो गए हैं क्या। अगर अपने साठ सही हो गए हैं तो तुक्के मार सकते हो आप, चांस ले सकते हो, क्योंकि at the end of the day statistics कैसे हैं आपको पता है अच्छे से। जहां आपको पता है साठ पैंसठ सही हो गए हैं, मेरे हिसाब से उसके ऊपर अगर आपको थोड़ा चांस लेना है तो आप ले सकते हो। You never know no, हो सकता है लक चल जाए, हो सकता है किस्मत चल जाए। तो बट फर्स्ट असेसमेंट ये है कि अपने सिक्सटी राइट हो गए हैं तो अपन को बाकी के क्वेश्चंस में भी जहां पर कम ज्यादा भी लग रहा है उसमें भी अटेम्प्ट कर लेना चाहिए, ऐसा मेरा पर्सनल सजेशन है, ठीक है। जहां दो में से एक लग रहा है हंड्रेड परसेंट अटेम्प्ट करना है, जहां तीन में से भी लग रहा है कि इन तीनों में से कोई राइट आंसर है, आपको हंड्रेड परसेंट ऐसे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। सिर्फ वहीं पे आपको सोचना है, सिर्फ वहीं पे आपको सोचना है करूं कि नहीं करूं, जहां आपको चारों में डाउट जा रहा है, ठीक है। उसमें भी अगर आपका आपको पता चल गया कि पेपर अच्छा चला गया है, सिक्सटी सिक्सटी फाइव तो करेक्ट हो चुके हैं, मेरा कहना है कि चार वाले में भी सॉल्व कर लेना, मार देना फट्टा, ठीक है। You never know, keep your heart green, हो सकता है चल जाए किस्मत। थोड़ा क्रिटिकली बात करते हैं, अगर पेपर बहुत ही कम ज्यादा हो रहा है और अपने छप्पन राइट हो गए हैं, छप्पन, फिफ्टी सिक्स भी हमारे राइट होते हैं और फोर्टी फोर भी चलो गलत हो जाते हैं, अगर हम हंड्रेड परसेंट का अटेम्प्ट करते हैं, छप्पन भी सही हो गए, चवालीस गलत होते हैं, तो ऐसे केस में हम तब भी हम पैंतालीस पे खड़े हैं। और वर्स्ट केस सिनेरियो सिर्फ बावन सही हुए और अड़तालीस गलत हो गए तो भी हम चालीस पे खड़े हैं। तो आप समझ रहे हो, मतलब नेगेटिव मार्किंग है लेकिन एक गलत होता है तो सिर्फ ज़ीरो पॉइंट टू फाइव रॉन्ग होंगे, है ना। तो जहां अपने बावन सही हो जाते हैं तो चालीस तो अपने मिनिमम आ ही जाएंगे, जहां छप्पन आ गए वहां पे अपने पैंतालीस भी आ जाएंगे, और जहां सिक्सटी अपने करेक्ट हो चुके हैं उसके बाद तो कोई टेंशन है ही नहीं। साठ जहां पर अपन ने, जहां सिक्सटी क्वेश्चंस आपको पता है कि अपने सही हो गए हैं, मेरे को लगता है चांस लो यार, लेना चाहिए आपको चांस। तो ये बहुत छोटा सा वीडियो है, लेकिन एक बात मैं बहुत स्टैटिस्टिक्स से बात कर रहा हूँ, साइंटिफिक बात कर रहा हूँ। जहां अपन श्योर हैं वो तो अटेम्प्ट करेंगे ही, जहां दो में से एक लग रहा है फिफ्टी फिफ्टी, मतलब फिफ्टी फिफ्टी पहले जैसा ऑप्शन होता है केबीसी में, जहां दो में से अपने को एक ऑप्शन पक्का मालूम है कि सही है, go for it. In fact जहां तीन ऑल्टरनेटिव्स हैं उसमें से भी आपको पक्का मालूम है कि कोई ना कोई एक आंसर है, मेरे हिसाब से आप उसमें भी अटेम्प्ट कर लो, ठीक है। और अगर आपका सिक्सटी क्वेश्चंस के आसपास, फिफ्टी फाइव क्वेश्चंस के ऊपर आप, आपका अगर सही हो चुका है, मैं आपको सजेस्ट करूंगा टेक योर चांस, ले लो चांस, अटेम्प्ट कर लो, देखा जाएगा जो होगा, ठीक है। ये सारे एमसीक्यू पेपर्स के लिए है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, मतलब मेरी बहुत एक कोशिश थी कि हम लोग, क्योंकि ना फियर ऑफ अननोन बहुत है, तो ये जो भी है ये स्पेसिफिकली आपके सामने है। भाई 40 गलत होते हैं तो 10 नंबर कटते हैं, लेकिन 40 सही हो जाते हैं तो 40 नंबर आते भी हैं। तो रिस्क रिवॉर्ड अच्छा है। उसमें भी ऑल्टरनेटिव्स वाला अगर मैं जोड़ दूं, मतलब अगर आप 50-50 वाले ही अटेम्प्ट करते हो तो चांसेस और हमारे फेवर में आते हैं। अगर आप 3 ऑल्टरनेटिव्स में से भी कोई एक चूज करते हो तभी भी चांसेस आपके फेवर में आएंगे। वर्स्ट केस सिनेरियो 40 गलत हो गए, 10 नंबर कटेगा। ठीक है, I hope आपको मेरी बात समझी, I hope मेरी आपको थोड़ी सी लॉजिक समझी। अ, आपको जैसा लग रहा होगा इसको थोड़ा सा समझ लेना, ये जो असेसमेंट आपके सामने है इसको थोड़ा सा समझ लेना और अपना चांस ले लेना। 3 एमसीक्यू पेपर्स हैं। मेरा, मैं आपको मेरा तजुर्बा बता रहा हूँ कि 2017 के पहले वाले सिलेबस में जब मॉड्यूल 1 में 2 एमसीक्यू पेपर होते थे, पासिंग परसेंटेज बहुत ज़्यादा होती थी and because of MCQ paper भी वो ज़्यादा होती थी। अभी भी सेकंड मॉड्यूल में 2 एमसीक्यू पेपर हैं, तो आप देखोगे सेकंड मॉड्यूल के results are always better than module 1। तो एमसीक्यूज में चांस लो। अगर आपके आपने रीडिंग भी की हुई है और थ्योरी थोड़ी रीड करके जाना है एमसीक्यू, क्योंकि एमसीक्यू पेपर्स में चाहे वो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स हैं लेकिन थ्योरी मिलती ही है कुछ ना कुछ, मतलब 40-50% के आसपास थ्योरी के क्वेश्चंस आ जाते हैं, तो उसको छोड़ना नहीं। कोई चैप्टर छूट गया है तो एक बार रीडिंग भी कर लोगे तभी भी there are chances कि आपके जहन में आ जाएगी बात कि अरे नहीं नहीं सुना सुना लग रहा है, आपको क्लिक हो जाएगा। तो ये थोड़ा सा मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं शेयर कर लूँ। I hope इससे आपको कुछ ना कुछ हेल्प हुई होगी। Best of luck for all the 3 MCQ papers. आपने इतना सर्वाइव किया है एमसीक्यू पेपर्स, एक बात याद रखना कि यहाँ पर स्कोर बनते हैं। अगर आपको डर लगता है नेगेटिव मार्किंग का, किस बात का डर है आपको? 40 गलत करोगे तब भी 10 ही कटने हैं। तो अगर आप नेगेटिव का सोच रहे हो तो पॉजिटिव का भी सोचो। 60 सही हो जाते तो आप हमेशा सेफ हो। जहां आपके 60 सही हो गए भाई, आप मार्जिन, आप सेफ्टी मार्जिन के ऊपर ही खड़े हो ना। 60 जहां सही हो गए, जहां 60 सही हो गए, 50 तो मिनिमम आने ही है, कितने भी नेगेटिव हो जाए फिर, है ना। तो मुझे ऐसा लगता है कि बहुत पॉजिटिव तरीके से इसको लेना चाहिए एमसीक्यू सब्जेक्ट्स को, और कोशिश करनी चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा वहां पे आपके स्कोर आए, है ना। तो best of luck guys, hope you do well.